हेलो फ्रेंट्स डियाइड डॉट आर्केटॉक्स एपीसोड में आपका स्वागत है इस बार हमारी वहुत सारी फ्रेंट्स ने गुल्डन आवर के बारे में जानना चाहा है कि कुछ एमर्जेन्सी जैसे होती है जिसमें पहला घंटा बहुत इसलियों का नाव गुल्डन हावर है सुनेरा गंटा है क्योंकि इसलिय इंपोर्डन है कि फर्स्ट आवर में उसको राइट टीटमेंट मिलता है राइट कियर मिलती है तो बहुत सारी उसके मन्निक की चांसे कम हो जाते है और सारी वाइवेल उसका बढ़ जाता है आज अपन उसी भीबारियों के बारे में जानेंगे जिसमें गुल्डन हावर सईटन से काम करता है तो फर्स्ट ऑफॉबर जो गुल्डन हावर आया वो एक तरह से तो फिर्ष वर्ष ट्रॉमा से उसको बन गहेंगे सीवियर ट्रॉमा या अपना फ़र्मुला है अ चाहें से चाकुय और गुली है बंदु की वह लग जाती है तो उसमें पहला गंटा है वह बहुत बहुत्पूल गंटा है वो उसमें उसको राइट मिलती है, फर्स्ट डीट मिलती है और राइट टीटमेंट मिलता है, राइट कीर मिलती है और उसके सर्वाइबल के चांसे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं इसलिए ये पश्ट आवर कह रहा है क्योंकि एक्सी डेंट के अंदर जो पचास परसेंट होती है उती है पहले गंटे की अंदर ही होती है इसलिए पईल गंटा सिबसे मेरी पुर्ट गंटा है कि हमआरी साई टाइम पे राइट टाइम पे टीटमेंट पहुंँ जाए लग ज ऑगर आंग जाता है तो ब्रेंट वी जंदी से इंप्रूब हो जाता है। दिन फट फट अब जाएं तो यह दूसरी नंबर का इस हो गया तीसरी नंबर का है सॉक में क्या है जैसे मालोब ब्लड पेशर एक्दम डाउन होगया किसी भी कंडीशन से तो उसको फट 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 अबर जी आए तो फट फट इसे आई बी फ्लूट्स चाहिए और कॉछ सी केंडिसान meantongू हो जाए जिस में सहूप में सबसे पहले है जल जाता है कोई आदमी जल जाया को दोससा बहुत सारा आफ उसे जला जाता है संवी फिर उसके बा cinnamon is ना भी छाहिए फिर उसके बार dharma रुप और ब्लूट लॉज जाती हैं जैसे उल टी दस्त की मिमारी हो चैने नदर को अगी जा भी सेबते हैं ब्लॉड पलियुर्च हौज सांटेता है तो इसको फ्लुटी इमुडिट चाही है तो यह first hour इसमें बहुत important hour है, तो उसे मरीज की जान बच जाती है, फिर उसे बाद septic shock है, तो septic shock में भी वोई fluid चाहिए है, एंटिवाइटिक्स चाहिए है, तो ऐसे करके number S हो गया, third S हो गया, number fourth है, status epilepticus, जैसे किसी को दौरा पढ़ गया, चाहिए वो surgical course से या बिना surgical course से, जैसे उसको बिर्गी का दौरा पढ़ गया, या कोई head injury की बज़े से हो गया, या space occupying legion हो गया, प्रेन के अंदर कोई legion हो गया है, उस से उसको दौरा पढ़ जाता है, तो जो status epilepticus है, उसमें अगर पांस मिनिट तक लगाता है, दोरा पढ़ता है, लगाता है, सीजर आता है पांस मिनिट तक, तो उसको status epilepticus के कहलाता है, और उसमें बीच में उसको मालभूस नहीं आता है, तो वो status epilepticus में पहुंचाता है, तो ऐसे मरीज के लिए, बार्बिच्रीट्स चाहिए है, चाहिए है, बेंजर डाइजीपी चाहिए, और ज्यादा जरूद पढ़ जाती है, तो उसको प्रोफॉपॉल या नैस्थेटिक ट्रग चाहिए, तो उसको तुरन होस्पिटलाइज़शन की जरूद हो जाती है, और अगर मालोस को टामली ट्रीट्मेंट नहीं मिलता है, त तो सांस के दोरा में उसको जैसे इनहिलर लग गया, फिर उसको जैसे नेविलाइजर या या इसको इस्टिरोइड या फिर बेंटी ले पर रखना है, या फिर उसको कोई आईवी ड्रग चाहिए, तो उसको फर्स्ट आवर उसके लिए बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है, तो आज इसे करके अपने कुछ बीमारियों के बारे में जाना है, जिनके लिए या जिनमें पहला घंटा बहुत इंपोर्टेंट होता है, उस टाइम पर उसको राइट केर मिलेगी, तो मरीज फटा फट्ट हो जाएगा, अगले एपीसोड में अपन अपन भर बीमारी के ब